Welcome to Zero Se Genius Tak। इस टेस्ट में आपसे पूछेंगे GK के मात्र बारह ऐसे सवाल जिसका जवाब आपको पता होना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, विश्व की सबसे पुरानी भाषा कौन सी है? आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे पाँच सेकंड का समय। ज़्यादा समय चाहिए तो आप वीडियो को रोक सकते हैं। तो आंसर सोचने के लिए समय शुरू होते हैं अब। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए संस्कृत। विश्व की सबसे पुरानी भाषा संस्कृत है। क्वेश्चन नंबर टू, पहली भारतीय महिला मिस वर्ल्ड कौन थी? राइट आंसर है option number C Rita Faria. Question number तीन, सोडियम को किसमें रखा जाता है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी केरोसिन में डुबोकर। क्वेश्चन नंबर फोर, सबसे अधिक ऑक्सीजन कौन से पेड़ से प्राप्त होती है? राइट आंसर है option number D people. Question number five, Bharat में कौन सा शहर नारंगी शहर के नाम से भी जाना जाता है? ऑरेंज सिटी के नाम से भी जाना जाता है। राइट आंसर है option number D Nagpur. Question number six, पृथ्वी पर सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कौन सा है? राइट आंसर है option number B Mount Everest. Question number सात, और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके सिलेबस पे वर्क करता है, आपके सिलेबस से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कलेक्ट करके वीडियो बनाता है, आप तक पहुंचाता है। क्वेश्चन नंबर सात, अभ्रक का सबसे अधिक उत्पादन किस देश में होता है? राइट आंसर है option number A Bharat. Question number eight, अंतरिक्ष में भेजे जाने वाला भारत का प्रथम उपग्रह कौन सा है?
राइट आंसर है option number C Aryabhata. Question number nine, Mohandas Karamchand Gandhi ji को महात्मा की उपाधि किसने दी? गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दी? राइट आंसर है option number D Rabindranath Tagore ji ने। क्वेश्चन नंबर टेन, भारतीय स्टेट बैंक की स्थापना कब हुई थी? एसबीआई की स्थापना कब हुई थी? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी एक जुलाई 1955 को। क्वेश्चन नंबर इलेवन, प्रथम मोबाइल बनाने वाली कंपनी कौन सी थी? राइट आंसर है option number D Motorola. Question number बारह, सांड की लड़ाई किस देश की राष्ट्रीय खेल है? राइट आंसर है option number C Spain. Question for you, आपके लिए एक सवाल है। किसी भी व्यक्ति को, सॉरी, किसी भी वस्तु को जलाने के लिए इनमें से क्या जरूरी है? यदि आप राइट आंसर बता सकते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखिए क्यू फॉर यू और इसका राइट आंसर। वीडियो पसंद आया तो आप लाइक ज़रूर कीजिए, कर दिए तो धन्यवाद, और आपको वीडियो पसंद आया तो शेयर भी कर सकते हैं, जो करेंगे उन्हें बहुत बहुत धन्यवाद। यहाँ आपको कुछ दिखाई दे रहा है ग्रेफाइट, जो कि आंसर नहीं है, आपको इसमें का right answer Q for you लिख करके जो आपको लगे A B C D comment करना है। आपको और भी वीडियो देखना है तो यहाँ आई बटन पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। तो मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।